स्वागत है आप सभी का mygadgetexperience में। दोस्तों, Projector से अच्छी image quality प्राप्त करने के लिए अच्छे Projector स्क्रीन का होना भी जरूरी है। ट्रेडिशनल स्क्रीन के रूप में व्हाइट स्क्रीन का चलन पहले से है, लेकिन इस वीडियो में नए तरह के ALR grey screen का यूज करेंगे और देखेंगे कि कैसे दीवार पर लगाना है, image quality में किस तरह से इम्प्रूवमेंट होता है और क्या कमी है। यह इस तरह के पैकेट में मुझे मिला है। यह grey screen कम बजट वाला grey screen है। यह 2000 से 5000 रुपए के बीच अलग-अलग साइज में इंडियन मार्केट में मिल जाएगा। अगर बैंगुड से खरीदें तो आधी कीमत में मिल जाएगा। यह स्क्रीन 100 इंच साइज का सिक्सटीन इस टू नाइन वाली Projector स्क्रीन है। यह इस तरह फोल्ड होकर आता है। इसे दीवार पर चिपकाने के लिए इस पैकेट में 10 पीस वेलक्रो स्टिकर्स दिए गए हैं। स्क्रीन को अनफोल्ड करें तो इस तरह फोल्डिंग वाली लाइनिंग्स दिखेंगे। आप चाहें तो दीवार पर लगाने से पहले हल्के गर्म आयरन से या स्टीम आयरन से प्रेस कर सकते हैं। स्क्रीन का जो सरफेस ज्यादा ग्रे है और लाइट पड़ने पर चमकता है वही एक्चुअल स्क्रीन सरफेस है और इसके पीछे वाली सरफेस से वेलक्रो स्टिकर्स को चिपकाएंगे। सभी वेलक्रो स्टिकर्स इस तरह से आपस में चिपके हुए हैं। इसके दोनों तरफ ग्लू लगा है। इन्हीं के एक हिस्से को दीवार से और दूसरे को स्क्रीन से चिपकाएंगे। सबसे पहले स्क्रीन के पीछे तरफ सरफेस में चारों कोनों में और किनारों पर इन स्टिकर को निश्चित दूरी पर चिपकाएं। पूरी तरह से चिपकाने के बाद अब दीवार पर चिपकाने के लिए तैयार हैं। तो स्क्रीन को निश्चित ऊंचाई पर ले जाकर अच्छे से खींचकर रखें और स्टिकर के दूसरे हिस्से को दीवार से चिपकाएं। इसी तरह सभी स्टिकर को दीवार से चिपका दें। ध्यान रखें दोस्तों, स्क्रीन को ज्यादा खींचकर भी नहीं चिपकाएं, नहीं तो स्टिकर स्क्रीन सरफेस से डिस्प्लेस हो जाएगा या स्क्रीन पर सिलवटें दिखेगी। यह Projector स्क्रीन वॉशेबल है, आप निकालकर धो भी सकते हैं। अब स्क्रीन रेडी है, इसमें इमेज प्रोजेक्ट करते हैं। यह स्क्रीन बहुत अच्छे से प्रोजेक्टेड इमेज को डिस्प्ले करता है। इमेज के ब्लैक कलर्स इनहेंस हो जाता है। इमेज के कंट्रास्ट में भी इम्प्रूवमेंट दिख रहा है और ब्राइटनेस भी ज्यादा लग रहा है। कम ब्राइटनेस वाले Projector की पिक्चर भी काफी ब्राइट दिख रहा है। कमरे में पर्याप्त लाइट होने पर भी image quality बहुत अच्छी मिल रही है। इमेज का ब्राइटनेस, कलर, कंट्रास्ट सभी अच्छे से दिखाई देता है, ज्यादा फर्क नहीं पड़ता। तो grey screen से image quality में काफी इम्प्रूवमेंट हुआ है। स्पेशली ब्राइटनेस और कंट्रास्ट में इम्प्रूवमेंट हुआ है, जिसके कारण कलर भी बेहतर दिखाई देता है। यह तो इसकी अच्छी बातें हैं। अब इस Projector स्क्रीन की कमी को भी जान लेते हैं। इस grey screen के व्यूइंग एंगल में थोड़ी दिक्कतें होती है। इस grey screen में लाइट स्कैटरिंग कंपैरेटिवली कम होती है या यह लाइट को ज्यादा नहीं फैलाती, बल्कि ज्यादातर लाइट को अपोजिट डायरेक्शन में लाइट सोर्स की तरफ रिफ्लेक्ट करती है। इसीलिए इमेज तब ज्यादा अच्छा दिखता है जब Projector के इमेज स्क्रीन से रिफ्लेक्ट होने के बाद सीधे आंखों पर पड़ती है। मतलब Projector के पास ही पीछे या आगे से देखें या ऊपर या नीचे से देखें तो ही अच्छी ब्राइटनेस मिलती है। Projector के अगल-बगल से देखें तो कंट्रास्ट और कलर तो अच्छी मिलती है, लेकिन ब्राइटनेस थोड़ी कम हो जाती है। वैसे Projector के बिल्कुल सीधे में होकर देखने पर भी स्क्रीन कुछ ज़्यादा ही चमकता है। तो Projector से दूर कुछ डिग्री एंगल के अंदर ही रहकर इमेज को देखें तो आपको अच्छा व्यूइंग मिलेगा। ग्रे स्क्रीन का सरफेस पैटर्न इस तरह से बनाया गया है कि Projector को स्क्रीन के सामने जहाँ भी रखें, चाहे सीधे या कुछ एंगल के साथ लेफ्ट या राइट में, Projector जहां से इमेज प्रोजेक्ट करती है और फिर इमेज स्क्रीन से रिफ्लेक्ट होने के बाद उसी Projector की तरफ ही आती है। मतलब Projector को स्क्रीन के सामने जहां भी रखें, Projector के पास से देखने पर सबसे ज्यादा ब्राइटनेस मिलती है। कहीं और जगह से देखें तो ब्राइटनेस थोड़ी कम मिलेगी। सही इमेज देखने के लिए Projector के पास ही या सीध में होकर देखें। वैसे कुछ डिग्री एंगल तक Projector के अगल-बगल में भी इमेज अच्छी आती है। इस हिसाब से Projector को प्लेस जरूर करें। जहां से भी स्क्रीन में इमेज देखें तो आपके सामने, पीछे या आसपास दूसरा लाइट न रहे तो ही प्रोजेक्टेड इमेज दिखेगा, नहीं तो बिल्कुल भी नहीं दिखेगा। तो अगर Projector की इमेज में अच्छी कंट्रास्ट और ब्राइटनेस चाहिए तो यह ALR Projector स्क्रीन बढ़िया है। दिन के समय में यूज करने के लिए बेस्ट है, या फिर अगर कमरे में रोशनी है तो भी image quality अच्छी मिलती है। व्यूइंग एंगल को ध्यान में रखते हुए बस Projector और दर्शक सही पोजीशन में हो। वैसे ALR grey screen महंगे ही आते हैं तो यह वैल्यू फॉर मनी है या नहीं यह कहना मुश्किल है, लेकिन इस प्राइस में यह एक बढ़िया ग्रे स्क्रीन है और ग्रे स्क्रीन का बढ़िया टेस्ट मिल जाता है। तो इस वीडियो में इतना ही। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।